सरकार आजादी का अमरित महोत्सव मना रही है इसी के तहट हर घर तिरंगा अभियान चलाया गया है इस अभियान के तहट हमारे देश की महिलाओं ने विशेश रूप से उत्सा के साथ योगदान दिया है चलिए, जानते हैं कुछ स्वयम सहायता समूग की महिलाओं से जो इस अभियान का हिस्सा बनकर न केवल तिरंगा तयार कर रही है बल्कि अपने लिए रोजगार भी हासिल कर रही है यह महिलाओं न केवल आत्म निर्भर बन रही है बल्कि देश के प्रती अपनी जिम्मेदारी भी निभा रही है हर घर तिरंगा अभियान के द्वारा वे अपने घरों में तिरंगा फहराने का सौभाग्य प्राप्त कर रही है यह अभियान सिर्फ तिरंगे का नहीं है बलकि यह है एक्ता, समर्पन और देश प्रेम का हर घर तिरंगा अभियान के माध्यम से हम सब मिलकर अपने देश की स्वतंत्रता और एक्ता की भावना को फिर से जागरूप कर रहे हैं कुछ पुछ उन से घैंडदे वह से पैसे हुश मिल जा रहे हैं और एक तरह से देश की सेवा कंऌने इंप इक अगर्विती बात नु सि हमारे में अपना योगदान दे एंपना दे करा लुग जी को हम sarà संब इन कि ठाहे दिल से दहन्यवाद देंगे कि वह은 हमारे घर तक को पूद के सेवा का मुपा दे रहे हैं। और उनकी तमाम योजिना हैं जिनके तहत हम अपना आर्फिक स्किती को सुधा रहे हैं। और मोधी ची को बहुत-बहुत था दनीवाद करना चाहेंगे, कि वो हमारे लिए इतना सोचते हैं, हम महिलाओं को जो महिलाए कल तक धर में बैठी रहती थी, आज वो महिलाए घर से बाहर निकलने हैं, अपने हस्बें के साथ कंधे से कंधा मिला के चल लें, जो महिलाए कल तक के वल घर में सिम्टी रह जाती थी, कोई कुछ भी बोल ला ह बहुत से महिलाइं इसी हैं, जो जिनके हाथ में बहुत से हुनर तो थे, वो चाहती थे थे बाहर निकलने के लिए किने उनका कहीं, घर परिवार वाले मना कर रहे हैं, कभी क्या होता था कि हस्बंड नहीं जाने दे रहा है, कभी पैसे की तंगी थी, लेकिन मोदी जी की जब अभी मिलकर इस महोदसव का हिस्सा बने और अपने घरों में तिरंगा फहराएंग। क्योंकि हर घर तिरंगा है हमारे गर्व और हमारी पहचान।